पेरिस से लेकर दिल्ली तक एक हाहाकार मचा है और हाहाकार किस बात को लेकर मचा है तो आपको बता दें, फ्रांस ने भारतीय नागरिकों को लेकर जा रहे एक विमान को उतार दिया है। आखिर इसमें 303 भारतीय नागरिक सवार हैं। आखिर ऐसा फैसला फ्रांस ने क्यों लिया है और क्या ये फैसला अमेरिका के दबाव में तो नहीं लिया गया है? जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। फ्रांस ने भारतीय नागरिकों को लेकर निकारागुआ जा रहे एक विमान को रोक दिया है। इस विमान में 303 भारतीय नागरिक सवार हैं। फ्रांसीसी एजेंसियों को संदेह है कि इस विमान का इस्तेमाल मानव तस्करी के लिए किया जा रहा है। फ्रांसीसी अभियोजकों ने कहा है कि विमान को एक अज्ञात सूचना के बाद हिरासत में लिया गया। ये घटना तब सामने आई जब फ्रांसीसी राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन को भारत ने गणतंत्र दिवस के अवसर पर मुख्य अतिथि के तौर पर आमंत्रित किया है। मैक्रोन ने ट्वीट कर खुद इस न्योते को कबूल करने की जानकारी दी है। मैक्रोन को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के इनकार करने के बाद मुख्य अतिथि के तौर पर आमंत्रण भेजा गया था। अब समाचार एजेंसियां क्या कह रही है? फ्रांसीसी अधिकारियों ने दावा किया है कि भारत से निकारागुआ जा रहे इस विमान का इस्तेमाल मानव तस्करी के लिए किया जा सकता है। इस विमान ने संयुक्त अरब अमीरात से उड़ान भरी है। फ्रांसीसी अधिकारियों ने जानकारी दी है कि इन यात्रियों की यात्रा के शर्तों और उद्देश्यों को लेकर न्यायिक जांच शुरू हो गई है। अधिकारी मानव तस्करी के संदेह की जांच कर रहे थे। इस उड़ान में एक रोमानियाई चार्टर कंपनी के जहाज का इस्तेमाल किया गया था, जिसने दुबई से उड़ान भरी थी। जब पुलिस ने हस्तक्षेप किया तो ये टेक्निकल ठहराव के लिए छोटे वैटरी हवाई अड्डे पर उतरा। पुलिस ने कहा कि यात्रियों को सर्वोत्तम संभव स्वागत सुविधाएं प्रदान करने के लिए वैटरी हवाई अड्डे पर रिसेप्शन हॉल को अलग-अलग बिस्तरों के साथ एक वेटिंग लाउंज में बदल दिया गया। फ्रांसीसी अधिकारियों ने अभी तक ये नहीं बताया है कि भारतीय नागरिकों को कितने दिन और रखा जाएगा या फिर इन्हें भारत डिपोर्ट करने की कोई तैयारी है। अब आपके मन में कई तरह के सवाल पैदा हो जाएंगे। निकारागुआ है कहाँ और आखिरकार इतनी बड़ी संख्या में भारतीय लोग जा कहाँ रहे थे? तो आपको बता दें, बहुत सारी चीज़ें हैं इस कहानी के पीछे, और भी चीज़ें हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अमेरिकी हस्तक्षेप, आप सुनेंगे आपको समझ में आ जाएगा। निकारागुआ स्क्रीन पर देखिए, एक मध्य अमेरिकी देश है। निकारागुआ के उत्तर में है होंडुरास और पूरब में है कैरेबियन, दक्षिण में है कोस्टारिका, पश्चिम में है प्रशांत महासागर। ये देश अमेरिका में अवैध तरीके से प्रवेश करने वालों के लिए जन्नत है। इस देश के रास्ते हर साल हजारों की संख्या में अवैध प्रवासी अमेरिका मैक्सिको सीमा पर पहुंचते हैं। इस रास्ते में अवैध प्रवासियों को कई चुनौतियों का भी सामना करना पड़ता है, जिसमें भौगोलिक स्थिति, चोरी, डकैती जैसी घटनाएं भी शामिल है। निकारागुआ में इन प्रवासियों को लेकर कोई खास जांच नहीं की जाती है। आपको बता दें, कुछ चीज़ें हैं और कुछ फैक्ट हैं जिन्हें आप जानेंगे तो आपको लगेगा कि ये कार्रवाई कोई बदले बदले वाली कार्रवाई नहीं है। स्क्रीन पर एक प्रदर्शन देखिए, हो क्या रहा है फ्रांस के अंदर इलीगल इमिग्रेंट्स यानी जो घुसपैठिए हैं, जो घुस चुके हैं इलीगल तौर पर, वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। किस चीज़ का प्रोटेस्ट कर रहे हैं? इस चीज़ के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि तुम जो नए नियम बना रहे हो कि बाहरी देश के इलीगल लोग न घुस सके, ऐसा मत करो। अब आपको अजीब नहीं लग रहा है? एक तो तुम गलत हो, ऊपर से इस देश में घुस गए हो और घुस कर ये कह रहे हो कि नियम मत बनाओ। वहीं दूसरी तरफ मैक्रोन एक फुल फॉर्म में दिख रहे हैं। नाइजीरियन स्टूडेंट्स को इन्होंने अपनी परिवार लाने से मना कर दिया है। इसके बाद आप कुछ और भी चीज़ें देख सकते हैं। यूरोप तंग आ गया है इमिग्रेंट से, बाहरी लोगों से, और ये लोग यूरोप के अंदर जब घुसते हैं तो इनका कल्चर फॉलो करने के बजाय ये अपना कल्चर वहाँ पर फैलाना शुरू कर देते हैं। आपने देखा था मेलोनी ने कहा था कि इस्लाम के लिए कोई जगह नहीं है यूरोप में, ये हमारे कल्चर से अलग है। तो वहीं स्क्रीन पर और भी आर्टिकल देखिए। अब यूरोपीय यूनियन ये जब कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं तो ये आपस में कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि कोई भी यूरोपीय देश इस समस्या से, जो इरेगुलर माइग्रेशन है, इस समस्या से जूझ रहा है और इसको हमको देखना होगा। ग्रीस ने तो आगे बढ़कर यहाँ तक कह दिया कि यूरोपीय यूनियन को उन देशों पर सेंशन लगा देना चाहिए जो देश वापस से अपने इलीगल माइग्रेंट्स को नहीं ले रहे हैं। और फ्रेंच प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन अपने बिल को लेकर आ चुके हैं कि नहीं भैया, सिर्फ यूरोपीय यूनियन ही नहीं, यूके के पीएम सुनक भी भड़के हुए हैं। इलीगल तौर पर माइग्रेशन करने वाले के ऊपर पूरा यूरोप भड़का हुआ है। अब अमेरिका की क्या स्थिति है, आपको सुनकर थोड़ा आश्चर्य लगेगा। जिस देश के लिए ये जो मामला हो रहा है निकारागुआ, उसके बारे में जरा जान लीजिए। होता क्या है, चार देश हैती, क्यूबा, निकारागुआ, वेनेजुएला, इसके लिए अमेरिका ने एक नियम बनाए और अमेरिका ने कहा कि अगर हमें इस तरीके से प्रवासियों को लेना है तो हम हर महीने तीस हजार प्रवासी लेंगे, लेकिन ये प्रवासी लीगल होने चाहिए, इलीगल तौर पर नहीं आने चाहिए। अब लीगल की परिभाषा और इलीगल की परिभाषा क्या है तो आपको बता दें, कहा गया कि एक तो इनका स्पॉन्सर होना चाहिए, दूसरा इनका बैकग्राउंड चेक होगा, और अगर सब कुछ ठीक रहा तब हम एंट्री देंगे, वरना हम वापस भेज देंगे।
जहाँ से ये आए हैं। अब क्या होता है, इस नियम के बाद और ज़्यादा भीड़ बन जाती है। क्यों भीड़ बनती है? इसलिए भीड़ बनती है कि निकारागुआ को दो चीज़ें मिल गई। एक तो ये मिल गया कि हम वैध कैसे बनाएं, वैध रास्ते से भी हम एंट्री दे सकते हैं, और दूसरा ये मौका मिल गया कि हम अमेरिका को अब झुकाएंगे और कहेंगे कि अगर तुमने हमारी ऊपर लगे हुए प्रतिबंधों पे छूट नहीं दी तो फिर हम इसी तरीके से बाहरी घुसपैठियों को तुम्हारे देश में घुसाएंगे। आपको बता दें 260 चार्टर फ्लाइट्स ये सिर्फ माइग्रेंट्स को लेकर पहुंची है यहाँ पर। आप समझ सकते हैं कुछ महीने के अंदर प्लेनों की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं और ये आर्टिकल अक्टूबर महीने की है। ऐसा नहीं है कि अभी पकड़े जाने के बाद इस तरह के आर्टिकल बन रहे हैं। अब क्या हुआ है, खुद अमेरिका में बवाल मच गया है कि तुमने ये नियम बनाया क्यों, इस नियम की वजह से तो हमारे लिए और ज़्यादा समस्याएं बढ़ रही है। ये जो कॉन्सेशन दे रहे हो आप, इस कॉन्सेशन से और भी ज़्यादा मुश्किलें बढ़ रही है और अप्रवासी इलीगल तौर पर ज़्यादा आ रहे हैं। अब अमेरिका के कोर्ट में ये केस चला गया है। आपको बता दें, अमेरिका ने क्यूबा से, हैती से, निकारागुआ से, वेनेजुएला से कई सारे घुसपैठियों को भी पकड़ा है। हालांकि घुसपैठ करना आसान नहीं होता है। कई बार हम लोग देखते हैं समंदर के रास्ते से जाने वाले लोग मारे जाते हैं, डूब जाते हैं, लेकिन अच्छी ज़िंदगी के चाहत में फिर भी इस तरीके के माइग्रेशन रुकते नहीं हैं। अब देखना होगा, भारत को भी कॉन्सुलर एक्सेस दिया गया है, भारत भी अपने यात्रियों से बातचीत कर रहा है। अब इन यात्रियों के साथ क्या केस है, 303 यात्री किस रूप में जा रहे थे, ये देखने वाली बात होगी। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।